हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करेंगे Tomato Ketchup के बारे में। मार्केट से कहीं ज़्यादा टेस्टी, एकदम लाल और गाढ़ा और बहुत आसानी से बनने वाला। ना कोई केमिकल, ना कोई प्रिजर्वेटिव और ना ही कोई आर्टिफिशियल कलर और मिनटों में बनने वाला Tomato Ketchup. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने लिए है डेढ़ किलो टमाटर। अब मार्केट में इतने अच्छे और सस्ते टमाटर मिल रहे हैं तो केचप बनाना तो बनता है। टमाटर हमें गले सड़े नहीं लेने हैं, ये बिल्कुल लाल और पल्पी चाहिए। तो टमाटर का ऊपर वाला हिस्सा काट कर इन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इसी तरह से अब हम एक प्याज, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ, दो से तीन हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक काट लेंगे। केचप का टेस्ट इन्हेंस करने के लिए हम इसमें कुछ गरम मसाले डालेंगे, जो कि है काली मिर्च, थोड़े से लौंग और एक दालचीनी। तो एक कढ़ाई में हम एक से दो चम्मच पानी का डालकर इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे। फिर प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और गरम मसाले भी इसमें डाल देंगे। गैस को हाई फ्लेम पर ही रखेंगे और इसको स्टर करने के बाद ढक देंगे। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हो कि टमाटरों ने पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। इनको आपने तब तक पकाना है जब तक ये अच्छे से पक ना जाएं। अब आप देख सकते हो कि टमाटर अच्छे से पक गए हैं, तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम इस मिक्स को अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो आप देख सकते हो कि टमाटर का मिक्सचर हमारा ठंडा हो गया है। अब इसमें जो भी हमने गरम मसाले डाले थे वो हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हो कि सारे गरम मसाले निकल गए हैं। अब हम इसको पीस लेंगे। तो एक ग्राइंडर जार में इस पूरे मिक्स को डालकर इसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। आप देख सकते हो कि कितना अच्छा और लाल फाइन पेस्ट बन के रेडी हो चुका है। अब इसको एक छन्नी की मदद से हम छान लेंगे। छानने के बाद अब इस मिक्स को हम कढ़ाई में डालकर इसको पकाएंगे। मैंने यहाँ 250 ग्राम शुगर ली है और इसकी मात्रा हम कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग।
तो शुगर को हम इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर सेक्शन में डालेंगे और इसको स्टर करेंगे।
अब हम इसमें दो चम्मच नमक के डालेंगे। नमक स्वाद अनुसार हम डाल सकते हैं। इसको स्टर करने के बाद हम ढक देंगे। तो देखिए कितना अच्छा लाल कलर निकल के आया है। अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक इसकी कंसिस्टेंसी गाढ़ी नहीं हो जाती। थोड़ी देर पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप विनेगर का।
जो कि एक प्रेजर्वेटिव की तरह काम करता है। इसका कलर थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का डाला है। अब आप देख सकते हो कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी गाढ़ी हो गई है। तो ये लीजिए, बन के तैयार है हमारा मार्केट स्टाइल Tomato Ketchup. तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।